बॉलीवुड की खूबसूरत अदाकारा Aishwarya Rai एक ज़माने में मिस वर्ल्ड रह चुकी हैं, जिसके बाद ही इन्होंने बॉलीवुड इंडस्ट्री में अपना हाथ आजमाया था, जिन्होंने बॉलीवुड इंडस्ट्री को एक अलग ही मुकाम पर पहुंचाया था। आज अपनी खूबसूरती और एक्टिंग के दम पर Aishwarya Rai ने बॉलीवुड इंडस्ट्री में ही नहीं, बल्कि हॉलीवुड तक अपने हुस्न का परचम लहराया है। लेकिन इन्होंने जितनी अपने प्रोफेशन को लेकर लाइमलाइट बटोरी है, उससे कहीं ज़्यादा ये एक ज़माने में अपनी पर्सनल लाइफ के लिए भी सुर्खियों का हिस्सा बनती हुई दिखाई दी थी। तो इसलिए आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको Aishwarya Rai की उन कंट्रोवर्सीज के बारे में बताने वाले हैं, जिसकी वजह से Aishwarya Rai ने खूब लाइमलाइट बटोरी थी। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप अपनी फेवरेट अभिनेत्री Aishwarya Rai के लिए हमारे इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। नंबर वन, सलमान खान के साथ रिलेशनशिप। एक समय बॉलीवुड इंडस्ट्री में ऐसा था जब Aishwarya Rai और सलमान खान के प्यार के चर्चे बॉलीवुड गलियारों में घूमते रहते थे, लेकिन उस समय भी सलमान खान अपने गुस्सैल रवैये की वजह से मशहूर थे। पर हद तो तब हो गई जब सलमान खान ने भरी महफिल में Aishwarya Rai को थप्पड़ मार दिया था। दरअसल सलमान ने फिल्म कुछ ना कहो के सेट पर Aishwarya Rai को नीचे की तरफ धकेल दिया था और एक जोरदार थप्पड़ भी जड़ दिया था, जिसके बाद सलमान खान ने यही ड्रामा फिल्म चलते चलते के सेट पर किया था। मगर अभिनेता शाहरुख खान के वहां होने पर शाहरुख खान ने दोनों के बीच में सुलह करवा दी थी। तो वहीं ऐश्वर्या को एक इंटरव्यू में ये कहते हुए सुना गया था कि जब भी सलमान खान ने उन्हें थप्पड़ मारा तो वह हर बार लकी साबित हुई है, जिसकी वजह से कभी भी इनके चेहरे पर कोई भी डिफेक्ट नहीं आया था। और सलमान की इन्हीं घटिया हरकतों को देखते हुए Aishwarya Rai ने इनसे रिश्ता तोड़ लिया था। नंबर टू, धूम टू मूवी में किसिंग सीन्स। जब Aishwarya Rai की फिल्म धूम टू रिलीज हुई तब इनके और ऋतिक रोशन के बीच हुए किसिंग सीन की वजह से इनकी ये फिल्म काफ़ी ज़्यादा विवादों में भी रही थी, जिसकी वजह से इनके ससुर अमिताभ बच्चन काफ़ी नाराज़ हुए थे। इस फिल्म के निर्माताओं से घंटे बातचीत करने के दौरान इन्होंने फिल्म में से ऐश्वर्या के ऐसे बहुत सारे हॉट सीन्स और बोल्ड सीन्स को कटवा दिया था, जिसमें से इनका और ऋतिक रोशन का एक किसिंग सीन भी था। लेकिन इसी फिल्म के बाद इन्होंने बॉलीवुड जगत से थोड़ी सी दूरी बना ली थी और इन्होंने कमबैक किया रणबीर कपूर के अपोजिट फिल्म ए दिल है मुश्किल से, जिसमें फिर से Aishwarya Rai ने रणबीर कपूर के साथ बहुत ही सारे इंटीमेट और हॉट सीन्स दिए थे, जिसकी वजह से एक बार फिर बच्चन परिवार बहुत ही ज़्यादा नाराज़ हुआ था और वह ऐश्वर्या को फिर से फटकार लगाते बोल रहे थे कि ऐश्वर्या दोबारा से ऐसी गलती कैसे कर सकती है। और जहां Aishwarya Rai की फिल्मों में इतने ज़्यादा हॉट और बोल्ड सीन देने की वजह से अमिताभ बच्चन के साथ साथ इनके हस्बैंड को भी कई जगह शर्मिंदा होना पड़ा था और ऐश्वर्या के बार बार इन्हीं हरकतों की वजह से अमिताभ बच्चन के खानदान का नाम पब्लिकली ऐसे ही बदनाम होता रहा है। लेकिन अगर अमिताभ बच्चन के परिवार की माने तो किसी को भी ऐश्वर्या के इस फिल्म के बारे में पता नहीं था कि इसमें इनके हद से ज़्यादा इंटीमेट और बोल्ड सीन्स फिल्माए गए हैं। नंबर थ्री, एक आम व्यक्ति ने कहा कि ऐश्वर्या है उनकी माँ।
दरअसल ये विवाद काफ़ी पेचीदा है और अलग भी, जिसमें आंध्र प्रदेश के इस व्यक्ति ने Aishwarya Rai को अपना माँ बताया है। इस व्यक्ति का नाम संगीत कुमार है और उन्होंने ये दावा किया है कि Aishwarya Rai इनकी सगी माँ है। और जब ये बात ऐश्वर्या को पता चली तो ये सुनकर काफ़ी ज़्यादा हैरान रह गई थी और काफ़ी जांच पड़ताल के बाद पता चला कि संगीत कुमार को दिमागी बीमारी है, जिस वजह से वह ऐसी शर्मनाक बातें कर रहे थे, जहां वह पहले भी कई बॉलीवुड स्टार्स को अपने रिश्तेदार के रूप में घोषित कर चुके हैं। तो दोस्तों, आपको Aishwarya Rai के इन काले कारनामों की सच्चाई जानकर कैसा लगा? आपका इसके बारे में जो भी ख्याल है, आप अपनी प्रतिक्रिया हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही बॉलीवुड इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी और भी मसालेदार वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।